Everyone welcome back to my YouTube channel Easy Step Clear Concept. आज की सोनी की तरफ से रिक्रूटमेंट निकली हुई है 2022 की तरफ से। आईटी सेक्टर की ये जॉब से कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है। जो भी कैंडिडेट फ्रेशर है उनके लिए भी बेस्ट अपॉर्चुनिटी है और जो कैंडिडेट 2023 में पास आउट होने वाले हैं उनके लिए भी बेस्ट अपॉर्चुनिटी है। वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना, कंप्लीट प्रोसेस इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है। एंड जो भी व्यूअर इस चैनल पर न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले एंड साथ ही साथ बेल आइकन की घंटी को भी दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करते हैं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। क्वालिफिकेशन की बात करें यहाँ तो यहाँ any graduate and post graduate वाले अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। उससे पहले यहाँ ईयर ऑफ पासिंग की बात करें तो 2021, 2022 एंड 2023 के कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। जॉब लोकेशन ऑल इंडिया रहने वाला है। फ्रेशर भी इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। ऑफ कैंपस ये रिक्रूटमेंट है। इंडस्ट्री की बात करें तो कॉन्ग्लोमेरेट ये इंडस्ट्री है। ऑफिशियल साइट हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं, आप वहां से जाकर डायरेक्ट एप्लीकेशन फॉर्म भी फिलअप कर सकते हैं। एंड अगर आपको इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम पेज पर इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ भी आप चेकआउट कर सकते हैं। टेलीग्राम की लिंक हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपके लिए प्रोवाइड कर रहे हैं। एंड अगर आप टेलीग्राम पेज को ज्वाइन करते हैं तो जो भी हम वीडियो अपलोड नहीं करते उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की पीडीएफ हम टेलीग्राम पेज पर प्रोवाइड करते रहते हैं। चलिए डिस्कस करते हैं यहाँ फुल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है, तो यहाँ सबसे पहले B B Tech, M C A, M E, M Tech, B C A, M B A, M S C, B S C, B Com, M Com, M M A, B A, any graduate, any P G relevant stream from any recognise university और institute with minimum 65% marks. मतलब जो भी मैंने आपको यहाँ डिग्री बताया उसमें आपको 65% एग्रीगेट होनी चाहिए। एंड यहाँ इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि only eligible to attend for the Sony off campus drive 2022, मतलब जो कैंडिडेट के पास इनमें से अगर डिग्री है वही ऑफ कैंपस 2022 ड्राइव के इंटरव्यू के लिए एलिजिबल रहने वाले। एंड इंपॉर्टेंट बात ये भी है कि इसमें 2023, 2022 एंड 2021 के फ्रेशर कैंडिडेट भी इस फॉर्म के लिए एलिजिबल है। और यहाँ एक बात इंपॉर्टेंट ये रखी हुई है कि जो भी कैंडिडेट के पास बैकलॉग है वो इस फॉर्म के लिए एलिजिबल नहीं रहने वाला है। मतलब आपका एप्लीकेशन फॉर्म तो एक्सेप्ट हो जाएगा बट आपका यहाँ इंटरव्यू या ऑफर लेटर आपको कुछ भी नहीं आने वाला है अगर आपके पेंडिंग बैकलॉग रहे तो। रिक्वायर्ड स्किल के बारे में बात करें यहाँ तो आपको कौन कौन सी रिक्वायर्ड स्किल यहाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहली रिक्वायर्ड स्किल है कि candidate must have complete knowledge of the skill required for the specific role, excellent communication skill, ability to project management, interpersonal and organisation skill. ये जो मैं बता रहा हूँ ये इंपॉर्टेंट रोल है इंटरव्यू के टाइम पे, इस टॉपिक से ही आपको क्वेश्चन आते हैं। Willing to learn in various industry, capability to middle person with an affiliation approach, excellent skill required on IT as well as AV integration. ये आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट रिक्वायर्ड स्किल है जो आपको इंटरव्यू के टाइम पर लगने वाले। एंड नेक्स्ट डिस्कस करते हैं हम इंटरव्यू राउंड की। तो कैसे इंटरव्यू राउंड होने वाले हैं, तो सबसे पहला आपका रिटर्न टेस्ट होने वाला है, वो भी आपका ऑब्जेक्टिव टाइप रहता है, ऑनलाइन बेसी बेसिकली। उसके बाद आपका यहाँ टेक्निकल राउंड होने वाला है, फिर एचआर राउंड, उसके बेसिस पे यहाँ आपका सिलेक्शन होने वाला है। <clears throat> टेस्ट पैटर्न की बात करें यहाँ तो जो सोनी टेस्ट कंडक्ट करवाता है उसका पैटर्न कैसा रहने वाला है, तो आपको 60 क्वेश्चन आते हैं 60 मिनट के लिए, जिसमें आपको एप्टीट्यूड टेस्ट के लिए 50 क्वेश्चन है, वर्बल के लिए 15 क्वेश्चन है, टेक्निकल के लिए जो भी आप स्ट्रीम से अप्लाई कर रहे हैं उसके आपको 20 क्वेश्चन आने वाले हैं। इसका आप ज़रूर से ध्यान रखें। टेस्ट पैटर्न भी यहाँ अवेलेबल है। डॉक्यूमेंट की बात करें यहाँ तो कौन से डॉक्यूमेंट आपको इंपॉर्टेंट लगने वाले हैं आपका ऑफिशियली सिलेक्शन के बाद, तो यहाँ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लगने वाले हैं, एसएससी की marksheet, HSC diploma marksheet, graduate and post graduation all year marksheet, any of the photo ID proof, PAN card, passport, driving licence, college ID, photograph, updated resume, जो भी आपका फ्रेश रिज्यूम है वो आपको यहाँ लगने वाला है। वीडियो के अंदर अगर आपको कुछ भी सवाल या डाउट रहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ सकते हैं। एंड वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड में शेयर करना ना भूलें, ताकि आपके एक शेयर की वजह से ये नोटिफिकेशन किसी के काम आ सकती है।